हुआ है है गाई दिसी मोशर्मा कैसे हैं सब लोग बैट अगे एक फिर से सवागत है आपका हमारे नए लेक्षर में गैस आज का हमारे टोपिक है वो है किसके उपर हमारे टोपिक हम लोग कवर करने वाले हमारा चेप्टर नबर 6 जिसका नाम जो है वह है क्या है तो उसके बारे में थोड़ सी चर्चा करेंगे आज होता क्या है ठीक है अपने इंडिया में उसका शुरुआत कैसे कैसे हुआ और फेस क्या तो मुचल फंड की जरनी है उसको मै में अपने वोग कवर करना है जी सर तो करें शुरू तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे इसका मुचल फंड का तो इसका मुचल का मतलब क्या होते है तक यह होते है एकठा एक एकठा बहुते तो collective क्या होते है collective, और fund का मालब क्या होता है, पैसा, क्या बोलते हैं, पैसा, तो mutual fund को दोनों को अगर मैं क्या कर दू, merge कर दू, तो हम क्या बोलते हैं, what is a meaning होता mutual fund, तो हम बोलेंगे, एकठा पैसा, collective पैसा, इसका मालब यह हो गया, mutual fund basically जो है, वो क्या रेगा, एक ऐसा fund होता है, एक ऐसा, म हम लोग क्या करने वाले है, invest करने वाले है, that scenario or that concept is known as a mutual fund, तो mutual fund में basically क्या किया जाएगा, public से, जो public, जो scattered public है, जो value हुई है, पैसा क्या करेंगे, इकठा करेंगे, उन से पैसा इकठा करके, फिर वो सारा पैसा हम channelize करने वाले हैं, कहां पे, corporate securities में, जिससे क्या होगा, corporate development ह और उसकी वज़ा से capital formation हो का country में, और country के अंदर economic development का phase हो क्या हो जाएगा, start हो जाएगा, तो basically mutual fund के अंदर हम लोग करते क्या है, यह है, mutually, mutually मैं लोग कुछ लोगों से जो है, जो हमारे जो public है, public से पैसा इकठा किया जाता है, उसको pool किया जाएगा, collect किया जाएगा, total small investor, जो छोटे-छोटे investor से जो है, वो क्या करता है, पैसा इकठा करता है, and then invest it, और फिर क्या करता उसको, invest करता है, in various investment options, like shares, bonds, etc, तो mutual fund क्या है, यह एक financial instrument है, जिसके तुरू क्या होगा, public से थोड़ा-थोड़ा पैसा इकठा किया जाएगा, और फिर उस पैसे को इकठा क पैसे करते हैं, और के corporate securities के अंदर क्या कर दिया जाएगा, invest कर दिया जाएगा, this fund is managed by expert, यह जो funds होता है, यह जो mutual fund आपका, इसको experts से होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, एक perfect जिसको जो है, stock market का, या money market का, जिसको proper knowledge होता है, तो वो लोग जनले, mutual fund को जो हो क्या करते है, mutual fund क को क्या करते हैं, regulate करते हैं, regulate हो plus, mutual fund को चलाने का काम करते हैं, mutual fund को चलाते हैं, वो लोग ठेक है, उसको manage करने का काम करते हैं, मूचर पन के है एक investment vikal है, that is made up of the pool of the fund collected from many investors, mutual fund के एक investment vikal है जिसको कैसे बनाए गा, made up कैसे कि डिया गया, of a pool of fund, pool of fund, pool of fund का मेलब क्या है, funds को pool कर लिया, इकठा कर लिया, which are collected from many investors, जिस पैसे को इकठा किया गया था, कहां से बहुत सारे investors से, for the purpose of investing in securities, such as stock, bonds, money market instrument and the similar assets, one of the main advantages of mutual fund is that they give small investors assess to professionally managed, अब देखो चोटी-चोटी पबले के, उनको क्या पता, किस कहां पर पैसा लगाना है, थेखे, उनको ज़्यादा knowledge नहीं है, capital market का, तो जो portfolio managers होते हैं, जो बड़े-बड़े mutual fund को चलाने का, उसको manage करने का काम करते हैं, उनको highly knowledge होती है, तो mutual fund के through to public पैसा लगाती है, तो public को एक advantage जो है, आम जन्ता को यह मिलता है, कि उनको professional का service मिल जाता है, आगे, diversity-wide portfolio of equity, आम जन्ता पैसे लगाएगी, थोड़ा बहुत पैसा होता है, वो लगाएंगी, वो एक ही जगा लगाएंगी, बट mutual fund वाला सारे पैसे को एक ही जगा, जो है, वो channelize नहीं करता, वो basically क्या बनाता है, उसका portfolio बनाएगा, आगे, and bonds and other security, which would be quite difficult, if it not possible, to create with a small amount of capital, तो वो लोग तो ऐसा करते हैं, और जो एक अकेले बंदे की जो है, वो बसकी बात नहीं है, तो basically mutual fund से हमें यहां पे जो है, कुछ clarity जो है, वो यह हुआ कि mutual fund जो है, वो क्या होता है, collective पैसा, आम जनता से public से पैसे को एकठा किया जाएगा, और फिर उसको जो है, हम लोग क्या कर देंगे, channelize कर दें कहां पे, चैनलाइस कर दें कहां, corporate securities के अंदर, उसको बोलते हैं हम लोग क्या mutual fund, अब थोड़ा सा mutual fund के लिए basic basic सी बाते करते हैं, देखो, mutual fund में हम लोग किया क्या, आम जनता, आम जनता बोले तो public, public जो है, वो क्या करते है, पैसा लगाते है, किसके अंदर mutual fund में, जब public पैसा provide करेगी mutual fund को, तो mutual fund बदले में उनको देता है, क्या units, जब आप पैसा लगाते हो, companies के shares में, तो बदले में आपको क्या मिलता है, shares मिलता है, उसी तरह जब public जो हो, पैसा लगाएगी mutual fund के अंदर, तो mutual fund जो जनता को मिलेगा, वो क्या मिलेगी, units मिलेगा, that means, कि public जो है, वो invest करेगी, कहाँ पे, in the units of the mutual fund, public ने पैसा लगाएगा, कहाँ पे, units of mutual fund, फिर mutual fund वाला क्या करेगा, उस पैसे को आगे channelize करेगा, कहाँ पे, कहाँ पे, corporate, sector के अंदर, मतलब, invest करेगा, in the corporate security, ठेके, तो अब देखो, mutual fund में, जब public में पैसा लगाएगा, तो बदले में, mutual fund वाला जो है, वो आम जनता को देगा, क्या, units देगा, क्या देगा, units देगा, जब आप लोग, companies में, अगर मान लो, public जो है, वो directly company में पैसा लगाती, तो बदले में, public को, जो है, वो क्या मिलता, मान लो, एक बार, अगर equity में लगाती, तो क्या मिलता, shares मिलता, तो public बन जाती क्या, shareholder, क्या बन जाती, shareholder, लेकिन आपने पैसा लगाए, कहाँ पर, mutual fund में, और mutual fund ने बदले में, आपको क्या दिया, units दिया, तो आप जो है, वो क्या बन जाएगे, public जो है, वो क्या बन जाएगी, unit holder, क्या बन जाएगी, unit holder, तो basically, mutual fund एक ऐसा scenario है, basically तो, देखो, पैसा जातो रहा है, corporate sector के अंदर ही, बट वो directly ने जा रहा है, वो क्या हो रहा है, indirectly जा रहा है, through the channel of the mutual fund, mutual fund को mediocre के तोर पे आपने क्या कर लिया, इस्तेमाल गिया, और फिर आम जंदा से जो है, वो पैसा जो है, क्या क्या किया किया किया, पूचाया गया है, कहाँ पे corporate sector में, okay, यह mutual fund का concept आया क्यों, बैंक भी तो ऐसा ही करते हैं, बैंक भी तो accepting for the purpose of lending करते हैं, बैंक भी आम जंदा से पैसा जो है, वो असेप्ट करते हैं, उसको फिर आगे क्या करते हैं, लेंडिंग के तोर पे, तो mutual fund का concept क्यों आया, बैंक भी तो जनली यही काम करते हैं, तो mutual fund क्यों लेकर हैं, mutual fund के प्लाने के पीछे का main motive जो है, वो कुछ ऐसा था, ध्यान से सुनना, देखो, जब country independent हुई, 1947 के बाद में, जब country, 1947 independent हुआ, तो उसके बाद का scenario कुछ यह था, public के पास दो भी पैसा ही कटा होता था, public उस पैसे को अपने पास ना रखे, वो क्या करते हैं, जमा करवाती हैं, bank में नहीं, कहां पर जमा करती थी, post office में, पोस्ट office में, bank में नहीं करते थी, वाए bank में क्यों नहीं करते थी, क्योंकि mostly उस तेम पे majority जितने भी बैंक थे वो सारे के सारे किसके कौन से बैंक थे privately owned थे कैसे थे privately owned और जो private bank होगा उसके अंदर पैसा लगाते हुए आम जंदा को थोड़ी गभराट होती है कि कल को अगर मान लेजिए bank डूब गया तो भाई साब हमारा पैसा तो गया यह security तो आम जंता जो है वो जा रही थी कहां पर वो पोस्ट ओफिस में जा रही है और पोस्ट ओफिस के अंदर जागे FD का खाता खुल वाली है या फिर अपना सेविंग काउंट खुल वाली और वहां पर पैसा यूनिस करती थे अब जो पोस्ट ओफिस वाला है वो ओ कंपनी को पैसा प्रोबाइड करता नहीं था तो कंपनी को पैसा मिलता नहीं था मय industry लगेगा तो जाके जो है वहाँ पर क्या होगा बढ़ावा मिलेगा मानने जी आपके economic आपकी develop होगी only agriculture के base पर जो है आप अच्छा development नहीं कर सकते हो जरूरी है जरूरी है बट only agriculture के base पर अगर आप बोलो कि हम बना रहे हैं आपने company जो है वो क्या की फोर्म बनाई ठीक है अब company बनाने के लिए आपको company के लिए क्या ची अच्छी capital जी अब पैसा कहां से आएगा या तो खुद का पैसा या भाहर से लेगा आते हो बहार से तो जनता से लाओगे मलब company के पास पैसा कहां से आएगा या तो जनता से अगर अगर company जो है वो क्या कर दे अगर company issue कर दे क्या IPO initial public offer तो जनता से पैसा एगठा कर लेगी बट जनता घवरा दी है कि हम company में directly पैसा नहीं कहींगे ठीक है या company के पास में जो पैसा आएगा वो कहां से आएगा economic में को पे अब जब किया बहुत सही जब बैंकों के पास पैस पैस OUR और बैंकों के पास पैस नहीं को और वह पॉप्सा हो Arts बोलो जी सर और अगर पब्लिक को लगेगा कि बैंक जो है वो सारे के सारे प्राइबिटली ओंड है और उनके अंदर पैसा लगाना थोड़ा सा डिस्की है तो जैनली वहां पर पैसा नहीं लगाएंगे और या फिर कंपनी के पास पैसा लेगा कहां से गोवर्मेंट से लेग पैसार दिक्कट जो है वो यहां पियर आई दोने शुरू ही कि ना वहीं ना तो बेंक और तो यहां पर एक घंट करने के लिए बैसिकली रिकमेंडेशन दिया गोर्मेंट को की गोर्मेंट मटी आप एक काम करो आप बीच में आऊव अगर आप बीच में development गोवर्मेंट ने जो है वो क्या किया इंटर्ड्यूस किया एक system system किसका mutual fund का एक system चला है किसका mutual fund का by establishing the UTI पहली बार 1963 के अंदर 1963 के अंदर गोवर्मेंट ने system established किया जिसका नाम किया रहा UTI और उससे उसके तुरू government ने यहां पे क्या किया पबलिक से कमर से पैसा यह गया किया JEFF 인이 कर दिया इसका मलबक गोवर्मेंट यहां पे ईजे मिडियोकर की तोर पर आई है अब यहां पर यहां पे हम प्यार से बहुत को mutual fund मैं इसको बोट दिया यूटिया जो है मेरा क्या है mutual fund है अब पब्लिक इसके अंदर पैसा लगा रही है पब्लिक गबरा भी नहीं रही है क्यों कि पब्लिक को जो है विश्वास हो गया पर यह तो government का है और government का है government का डूबे का निकल को अगर मानलो यह government वाला यह वाला सिसन डूब भी गया तो भी भाई government responsible है government का पेमेंट करना पड़ेगा तो अब पब्लिक ने पैसा लगाना शुरू किया किस में मूचल फंड ने पैसा लगाना शुरू किस में corporate sector के अंदर दोनों का नीड जो हो गया पूरा हो गया आ रही है बस अज में तो government को बोला गया कि जी आप शुरूबात करो आप एक काम करो आप बनाओगे इसको मूचल फंड को और आप आम जनता से पैसा क्या करो इकठा करो आप इकठा करोगे देन उसके बाद में benefit हमको यह हो जाएगा कि जनता आपके ओपर विश्वास करेगी आपको पैसा प्रोवेड करेगी देन आप हमारे पास में क्या कर देना उस पैसे को channelize कर देना इंडिया के अंदर अगर हम बात करते हैं अपने mutual fund का तो इंडिया के अ कोने sponsor दूसरे पर कोने trustee और तीसरे पर कोने AMC asset management company तो इन इंडिया अपने इंडिया के अगर में बात करते हैं mutual fund इस इन अपने इंडिया के अंदर mutual fund जो है वो कितने में थ्री टायर structure में थ्री टायर में थ्री टायर के अंदर एक sponsor एक अब इनके बार में पढ़ेंगे तो मैं complete ही आपको इसका जो organization structure है हम वो करते हैं पहले कि अपना mutual fund है उसका organization structure गया आईएगा निपठाते हैं इसको आप आएंगे अपने organization structure पर यह देखिएगा ऐसा करके मिलेगा आपको organization of mutual fund notes के अंदर देखो सबसे पहले number पर जो है वो आएगा unit holder हाँ जी अब जल्दी साब मुझे बताएंगे who is unit holder sir unit holder वो person होता है जो basically क्या करता है mutual fund के अंदर पैसा invest करता है उसको बोलते हम लोग क्या unit holder unit holder is a person or institution which invest जो invest करता है their funds इंदा कहां पर mutual fund में जो पैसा लगाएगा किसमें mutual fund में उसका बोलते हम लोग क्या unit holder number two के ओपर जो आएगा वो कौन आएगा जी sponsor second number पर कौन आएगा sponsor सरी sponsor कौन होता है यह बताओ जल्दी से sponsor वो person है जिसके mind में idea आया क्या कोलनेगा mutual fund कोलनेगा उसका बोलते हम लोग क्या sponsor इनिशियेट जो आपका spon Tiruма को क्या करेगा इनिशियेट करेगा idea to set up a mutual fund, sponsor वो होता है जो क्या करेगा idea initiate करेगा mutual को क्या करनेगा से इप करनेगा it could be registered company यह कौनकोन हो सकता है यह registered company भी हो सकती है schedule bank भी हो सकता है या कोई financial institution भी हो सकता है the sponsor appoint the trustee sponsor वो होते है जो appoint करेगा किसको trustee को sponsor AMC को appoint करता है sponsor custodian को appoint करता है once the AMC asset management company अभी पढ़ेंगे उसके बारे में अगर एक बार AMC को आपने बना दिया तो फिर क्या होगा sponsor is just a stakeholder तो sponsor only क्या बन जाएगा stakeholder बन जाएगा अभी पढ़ेंगे एंसी के बारे में और ट्रस्टी के बारे में आगे स्पॉंसर कुट प्ले एक की रोलिंग बेल आउट एंड एंसी ड्यूरिंगे क्राइस लेकिन अब यह को sponsor जो है वह only sponsor दुबार आ जाएगा ठीक है जी तो sponsor कोन होता है सबसे पहले सरस्पॉंसर वह person है जो initiate करता है किसको idea होता है mutual fund जो mutual fund के idea के क्या करता है शुरुबात करता है इसके बाद थर्ड नंबर पर जो आया वह कोन है जी trustee कोन है trustee अगर मैं बात करूंगा गाइस trustee के बारे में किसके बारे में trustee के बारे में तो भाई trustee कोन होता है who is trustee तो यहां पर यह बोला गया भाई trustee जो है जब एक बार mutual fund ने जो है sponsor ने जो है जब mutual fund को establish कर दिया तो उसके बाद उस mutual fund के internal जो भी affairs होते हैं उनको संभालने का जिम्मा जो होता है वो दिया जाता है कि इसको trustee को क्योंकि देखो mutual fund जब आप बनाओगे तो mutual fund बनाते ही ऐसा नहीं है कि आपको एक structure तो maintain करना पड़ेगा आपको trust बनाना पड़ता है पहले आपको format बनाना पड़ेगा किसका trust का तो Indian trust actor जो है उसके अंडर आपको पहले trust बनाना पड़ेगा वो trust बनाओगे तो उसके अंडर एक बंदे को point करना पड़ेगा उसको नाम होगेगा trustee जो mutual fund के internal affair को क्या करेगा संभालने का काम करेगा ट्रस्टी क्या करेगा जी प्रोटेक्ट करता है किसको the interest of the unit holder जो आपके unit holder उनके interest को क्या करता है प्रोटेक्ट करता है सम टाइम कही बार ऐसा होता है trustee और sponsor सेम होते हैं trustee float करेगा and the market scheme and secure करेगा necessary approval they check वो चेक करता है रहेगा if the AMC investment are within the defined limit or note whether funds assets and also ensure that unit holder get their due return और क्या unit holder को जो है proper return मिल रही है या नहीं नहीं मिल रही है trustee ही सारे के सारे guidelines को भी जो है वो क्या करेगा fulfill करेगा और trustee की responsibility की वो हर 6-6 मीने में mutual fund की जो जो reports है उनको क्या करता रहेगा CBA को publish करता रहेगा for major decision concern the fund they have to take the unit holder consent they submit every they submit report every 6 months to the CBA okay तो तीसे नंबर पर जो आएगा उसका बोलते है हम लोग क्या trustee तो trustee को होते है जो protect करते है interest किसका unit holder रहा इसके बाद में अगला जो आएगा वो कोन आएगा AMC कोन आएगा अगला AMC 4th नंबर पर कोन है AMC ज्यान तो सुनिएगा public ने पैसा provide गिया किसको बोले sir public ने पैसा provide गिया किसको mutual fund वालों को अब mutual fund वाले उस पैसे को आगे क्या करेंगे invest करेंगे कहाँ पर corporate security में तो mutual fund के पास जो पैसा पोचा तो AMC का duty होता है उस पैसे को आगे क्या करने का इनवस्ट करने का तो AMC कौन है AMC वो है जो public के पैसे को क्या करता है manage करता है जो public के पैसे को क्या करता है manage करता है it takes investment decision ये क्या लेता है investment decision लेता है compensate करता है investors का through the dividend maintain करता है proper accounting and information for pricing of the units calculate करता है NAV and provide करता है information on listed scheme and secondary market transaction तो यह कौन होता है जी आपका AMC, कौन होता है AMC, AMC बोले तो बोलो Asset Management Company, तो Asset Management Company जो हमारी होती है इसका main काम जो हो यह होता है कि यह जो है वो mutual fund के पैसे को क्या करता है manage करता है उसको आगे invest करना की जिम्मेवारी जो हो किसके होती है AMC का, एक होता है transfer agent, यह तो मैं directly बोलता हूँ transfer agent का main काम क्या रहेगा, you are the unit holder, आप unit holder है आपने आज एक mutual fund की unit को purchase किया, कल को अगर आप उसको मेरे को sale कर दोगे, ठेक है, तो transfer agent का का क्या रहेगा, वो आपके account से units को क्या करेगा, sale करेगा, और मेरे account के लिए unit को क्या कर देगा, purchase दिखा देगा, इसका main का क्या रहेगा, transfer करने का रहेगा, इसको बोलता है आप लोग क्या, transfer agent, क्या बोलेंगे transfer agent और यही transfer agent वो होगा, जो record keeping का क्या करेगा, काम करेगा, एक line बढ़ा देता हूँ इसका, transfer agent is employee, किसी तरह लगा जाएगा, बाइता mutual fund, to conduct the record keeping and the related functions, आगे, एक होता है जिक custodian, छटे नमबर पे को नहींगा, custodian, अब जहां से सुना, who is custodian, AMC ने public का पैसा लगाया कहां पे, securities के अंदर, अब उन security को अपनी custody में AMC नहीं रखती है, custodian रखेगा, कौन रखेगा, custodian, तो आपका जो mutual fund वाला है, उसके अंदर एक person और रहेगा, जिसका नाम करेगा, custodian, यह custodian क्या करेगा, public का पैसा, जो mutual fund पे आया था, उस पैसे को security के अंदर क्या किया, इन्वेस्ट किया, अब जब इन्वेस्ट कर दिया है, तो वो security के कुछ papers तो मिली होगे, वो security या तो material form में होगे, तो अगर material form में है, तो उसके कुछ share certificate या debenture के, आपके certificate या debenture का deed मिला होगा, और अगर वो debent form में है, तो debent account भी होगा, तो जो पैसा mutual fund ने invest किया है, corporate securities के अंदर, उनको अपने पास, उसको अपनी custody में जो रखेगा, उस person को बोलते हैं, हम लोग क्या, custodian, क्या बोलेंगे, custodian, तो custodian कोन है, mutual fund are required by the law to protect their securities by placing them with a custodian, कि वो उसको place करेगा, किसके पास में, custodian के पास में, nearly all mutual fund use qualified bank custodian, तो सेभी रिक्वाइर mutual fund custodian to segregate the mutual fund portfolio security from other bank assets, तो सेभी ये बोलता है कि mutual fund custodian को, कि तो bank वाली asset को अलग रखना और इनको अलग रखना, तो इसको बोलते हैं हम लोग क्या, custodian, क्या बोलेंगे, custodian, ओके, जी सर, सर, अपने इंडिया के अंदर अगर हम बात करते हैं mutual fund का, तो mutual fund का आपने अभी हमको बताया है, चार phase के अंदर आपने डिवाइड किया हुआ है, हाज जी सर, सर वो चार phase कौन कौन से एक बताईए, देखो notes के अंदर तो मैंने ये लिखा हुए, है कि अपने इंडिया में mutual fund का शुरुआ दो, 1963 से, चार phase कौन को पहला phase है, 1964 से ले करके, 1987 अगला है, 1987 से 1993, अगला है, 1993 से 2003, और अगला है, 2003 से ले करके, अगला है, 2003 से ले करके, ये चार phase है, चारो phase को अपने को पढ़ना पढ़ेगा, अभी इन चारों का मैंने summary बना रखी है, तो मैं वो summary में से करवा हूँआ, आप घर पे इसका reading करेंगे, लेकिन simple simple सा है, ठीके ना, इसके summary मैं आपको बताता हूँ एक बार, तो इसका mutual fund वाला है, इसका summary, आईए गादेखते हैं, ये देखें जी, history of the mutual fund, अपने इंडिया के अगर हम बात करते हैं, तो इंडिया के अंदर mutual fund का क्या history था, तो उसके बारे में थोड़ सा पढ़ते हैं, सबसे पहले phase number one, अगर हम बात करेंगे, अपने इंडिया में, इसका phase जो है, पहला जो phase start हुआ, वो कब हुआ, एक ही fund खुला गया, जिसका नाम क्या रखा, जो जिसको establish किसे ने किया, RBI ने किया था, ठीक है, और 1978 के अंदर RBI को dealing कर दिया, और वो जो भी पूरा stake था, वो सारा का सारा ले लिया, किसने, ITBI ने, तो पहली बात तो यह हो गया, first phase, जो है, mutual fund का अपने इंडिया में कैसे शुरू हुआ, 1964 में, ठीक है, जब 1963 का UTI का act बनाया गया, लेंगे scheme तो 64 के अंदर है यही, तो बोलते है, UTI को establish किया, 1963 में, by the act of parliament, ठीक है, 1963 में आपने क्या किया, जब इसको UTI का establish किया था, किसे ने establish किया शुरूवात में, RBI ने, लेकिन in 1978, उसको dealing कर दिया किस से, IDBI से, किस से dealing कर दिया, RBI से, और अब उसका stake किस के पास में डाल दिया, IDBI के पास में, तो इसमें, first phase में, आपको जो याद करके जाना है, वो सिरब यह, कि 1964 से 1987 तर, एक ही mutual fund था, only one, जिसका नाम जो है, वो क्या था, UTI, एक ही था, उसका नाम क्या था, UTI, इसके बाद में, अपना second phase थे हो है, वो क्या हुआ, start हुआ, 1987 से लेकर के 1993 का, इस phase के अंदर क्या किया गया, अब ध्यान से सुनना, यह जो अपना second phase शुरू हुआ, जब अकेला UTI काम कर था, 96-300 से वर्किंग करना शुरू के, 87 तक, तो बाद में, कुछ गुवर्मेंट के, कुछ पब्लिक सेक्टर बैंक और रहा है, और वो बोले जी, हम को भी मुका दो, हम भी चाहते हैं कि, हम भी कंट्री के अंदर, जो हो क्या करें, मुचल फंड को ले, तो गुवर्मेंट ने उनको भी लैसंस दे दिया, लेकिन पब्लिक सेक्टर वालों को, यह बोला कि, ठीक है, आप भी जो है, वो अपना मुचल फंड खोल सकते हैं, 1987, शुरू से, 66 से लेकर के, 1987 तक, ओनली यूटी आई, ओनली कौन, यूटी आई, ओनली यूटी आई था, और उसके बाद मैं देर आफटर, ओपन कर दिया किसके लिए, यह जो मुचल फंड सेक्टर था, ओपन कर दिया किसके लिए, पब्लिक सेक्टर के लिए, और पहला जो नोन यूटी आई मूचल फंड था, आपका वो कौन सा था, SBI मूचल फंड, तो पहला कौन सा था, SBI मूचल फंड, ओके, जी सर, तो 1987 से 1993 तक का यह फेस सला, ओनली गूवर्मेंट वाले थे, इसके बाद फिर प्राइवेट वाले आगे, वो बोले जी हमने क्या गुना किया हुए, हमको भी दो, हमको भी मोका दो, हम भी यह चाते हैं, कि हम भी क्या को ले, मूचल फंड खोले, और गॉवर्मेंट ने जो है, वो उनको भी क्या दिया, लाइसन दिया कि ठीक है भाई, तुम भी आओ, तुम क्यों पीचे रहे रहे हैं, तुम भी आजाओ, अब मुझे एक बात बताईएगा, गॉवर्मेंट गपला करेगी जादा, या प्राइवेट वाला ले पैसा लेके भाग सकता है, भाई सर, गॉवर्मेंट तो इसा तो नहीं करेगी, पबली से पैसे लेके भाग जाए, गॉवर्मेंट कहां भागेगी, गपला जो करेगा, वो कौन करेगा, प्राइवेट वाला, अब जैसे प्राइवेट वाले का एंट्री होगा, 1993 में, उस ताइम ही, सेबी को बुला गया, कि सेबी, आपको क्या करो, क्यों कहीं न कहीं, यह Capital मार्केट से related है, क्यों कि पैसा तो Capital मार्केट में लगेगा, तो Capital मार्केट का हमारा जो Regulator है, Chapter number 7 में हमने पढ़ा, Regulator के बारे में, तो वो को था अपका? सेबी, तो सेबी को बुलायाएगा कि सेबी आप एक काम करो इनके लिए mutual fund वालों के लिए आपको guidelines लिए वो क्या करें इश्यू करें तो यहां पर third phase लिए आपका शुरू हा कब 1993 से लेकर के 2003 तक का यहां पर क्या किया कि entry हुआ किसका private sector funds का प्राइवेट सेक्टर फंड की mutual fund सेक्टर ओपन कर दिया गया फॉर दा प्राइवेट सेक्टर के लिए तो अपने इंडिया के इंदर मुचल फंड सेक्टर जो था वो ओपन कर दिया किसके लिए प्राइवेट सेक्टर के लिए और उसको रेगुलेट करने के लिए इंडिया में सेबी mutual fund regulation 1993 बनाया गया सही बोल रहा हूँ मैं रलत नहीं बोल रहा हूँ मैं सेबी mutual fund regulation 1993 बनाया गया सर हम तो 1996 सुना है एक्जेक्ली आपने जो सुना है वो सही सुना है नहीं शुरू में 1993 बनाया था बाद में अमेंडिमेंट किया गया और नई जो guidelines सी mutual funds को regulate करने की वो 1996 में है तब से लेगे और अब तक जो चल रहा है वो क्या चल रहा है सेबी mutual fund regulation 1996 जब प्राइवेट सेक्टर को एंटरी दिया गया तो सबसे पहला अपने इंडिया में जो प्राइवेट सेक्टर का basics आया तो इसने यह बोल दिया जिस सारे के सारे mutual fund को जितने भी mutual fund ना उनको क्या करना पड़ेगा registration करवाना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा registration करवाना पड़ेगा under this under this regulation और किसके पास में सेबी के पास में accept UTI UTI को छोड़ के मलब जितने भी mutual fund है चाहे वह गवर्मेंट के हैं चाहे वह private वाले हैं उन सारे mutual fund को क्या करना पड़ेगा अपने mutual fund को register करना पड़ेगा किस को छोड़ के किसको छोड़ के UTI को चोड़ गया, क्यों क्योंकि UTI के लिए अलग से 1963 में एक्ट बना हुआ था जिसको बोलते हैं UTI Act 1963 अब जब 4th phase आया तो इसके अंदर क्या हुआ 4th phase के अंदर जो है वो क्या क्या है, 4th phase तलिबा तो कब से शुरूआ फरवरी 2003 के अंदर फरवरी 2003 के अंदर जो है, जो हमारे UTI Act था उसको repealed कर दिया बोले तो उसको रद्द कर दिया अब इतना बड़ा सेक्टर चलो रहा था पूरा mutual fund वाला जो UTI चला रहा था, अब UTI का system जो है, उसका क्या करें भाई UTI को सर्भालेगा कौन तो यहाँ पे एक system किया गया इन FAB 2003, repeal कर दिया UTI का act, UTI का act जो परद कर दिया तो वहाँ पे UTI को जो है गोवर्मेंन ने क्या किया, बाइफरकेशन किया कितने पार्ट में, दो separate entity के अंदर एक entity को जिसको बोलते हैं हम लोग क्या, specified undertaking of the UTI और दूसरा क्या था, UTI mutual fund जो सबसे पहली entity थी, इसका नाम जो है वो क्या था, specified undertaking of the UTI तो यह रीपेसेंट करती है broadly कि इसको asset to the US64 scheme सरी यह US64 scheme क्या है, यह basic लिए एक scheme थी, किसकी? mutual fund की, ठेक है, तो यह इसको जो है वो क्या करती है, यह इसको नाम के है, US64 scheme तो जब UTI को dismantle कर दिया जब UTI एक्ट को खतम किया तो उस तेम पे UTI के, जो mutual fund था उसके दो हिसे किये गए, एक तो एक को बोलते हैं हम लोग क्या, specified undertaking क्या बोलते हैं, specified undertaking ठेक है, और यह जो है वो basically denote करेगा किसको, US64 scheme को, ठेक है, यह function करेगा under the, under rules, framed by the government of India, यह किसके under come करेगा, उन rules के under come करेगा, जिनको frame किये किसने, government of India ठेक है, मालब इसके बार mutual fund के regulation नहीं चलेंगे, और जो दूसरा जो बनाया है, आपने दूसरा जो पार्ट था, उस पार्ट को जो है, वो संभालेगा कौन mutual fund, second is the UTI mutual fund जो registered है, विदि किसके पास में, सेबी के पास में, और function करेगा under the mutual fund regulation तो जब UTI को क्या किया गया है dismantle किया है, UTI Act को खतम किया गया तो वहाँ पे UTI Act के दो, हमने bifurcation किया, एक था कौन सा, specific undertaking को यूटे और कौन सा, UTI mutual fund, तो specific undertaking को सभालेगी center government, UTI mutual fund को सभालता है, कौन आपका, सेबी mutual fund regulation, ओके जी सर, ये है जी हमारा basic basic इसका, mutual funds का कि mutual fund जो हो एक्चल में होता क्या है mutual fund के बारे में सारा performa हम लोग उन देखा, उसका history देखा, mutual fund functioning कैसे करता है, वो देखा अब next class के अंदर हम लोग जो है क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, sir next class के अंदर हम लोग जो है, वो पढ़ेंगे ये, एक तो अपना benefits mutual fund पैसर लगाने का benefit क्या फिर एक ही अपना NFO new fund offer, जैसे IP होता है की information में उसके बार में, तो ये type of fund पढ़ेंगे, type of fund के बाद फिर हम लोग जो है, वो पढ़ेंगे इसका mutual fund service system, ये है क्या, कैसे manage किया जाता है, ठीक है, फिर अपने को पढ़ना इसका trading कैसे होता है, clearing system जो है, वो कैसे काम करता है, ये हमने पढ़ लिया, फिर हम लोग जो है एक पढ़ेंगे, इसमें risk और regulation, urban topic जो हो जाएगा, क्या खता, ओके, जी से, चलो इतना कीजिए, बाकी मिलेंगे हमारे next lecture में, ठीक है, lecture कैसा लगा है, comment करके जरूर बताईएगा, अगर अच्छा लगा है, तो अच्छा अच्छा comment कीजिएगा, ठीक है, और अगर कोई कमी लगी है, तो वो भी बताईएगा, अच्छा लगा हो अगर lecture, तो अपने friends के साथ में आप इसको जो शेर भी कीजिएगा, ओके, revision के audios हमारे, एक्चली क्या है, हम revision के audios भी प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है, वो free of course है, सभी बच्चों के लिए हैं, तो अगर आप UGC net का preparation कर रहे हैं, तो आपके लिए भी हमारे telegram का जो हमारे group हमने बना रहा है, उसका link हमने description में डाला हुआ है, आप उस पे click, पहले telegram app को download कर लेना, फिर लिंक पे अगर आप click करेंगे, तो आप हमारे group को join कर लेंगे, ठीक है, वो invite link है, तो उसमें क्या है कि अपने UGC net के अंदर, जो अपना paper number 2 है, commerce का, तो उसके various जो हमारे 10 हमारे जो units है, उनके audio lectures भी हम वहाँ पे provide करवाते हैं, वो हमारा flavors बहुत ज़्यादा वाइड है, लेकिन हाँ, अगर आप कुछ-कुछ चीजें, कुछ-कुछ topic अगर आपके जो है, वो कमजोर हैं, तो वो आपका हो सकता है, वहाँ से, ठीक है, तो देख लीजिएगा, जैसे आपको ठीक लेगे, ओके, जी से चलो, ये कीजिए, ये बाकी मिलती हमारे नेक्स सेक्चियों में तब तक लिए, थैंक यू वरी मच्च